कैसे हो दोस्तों? सब मज़े में? आई होप सभी मस्त होंगे, कर रहे होंगे तैयारी अच्छे से। चलो बढ़िया है दोस्तों, आपकी अच्छी तैयारी चल रही है तो करते रहिए पढ़ाई। चलिए दोस्तों, ट्वेंटी क्वेश्चंस करेंगे हमेशा की तरह, ट्वेंटी टू क्वेश्चन करेंगे दोस्तों, इसमें बाईस रहेंगे। और वही हाथ साथ साथ में कमेंट करते रहना, कोई डाउट हो सुझाव हो जरूर कमेंट करना। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, वो जरूर ज्वाइन करना दोस्तों, टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ पे डेली आपके लिए दस से पंद्रह क्वेश्चन लगाता हूँ मैं आपका। और दोस्तों वो उन क्वेश्चंस का वीडियो भी नहीं बनाया, आपकी एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, तो जरूर ज्वाइन कीजिए टेलीग्राम का ग्रुप, आपके काम की है। और दोस्तों आप बताइए, आपके लिए हम कोई टेस्ट आयोजित करें क्या? जैसे एग्जाम में आएगा वैसा टेस्ट ऑनलाइन रहेगा, उसमें आपको वही आंसर लगाने, टिक करने, सिर्फ आपको राइट आंसर जब वीडियो पेपर ख़त्म होगा उसके बाद आपको उसका आंसर पता चल जाएगा कि आपके क्या आंसर रहेंगे। और सोच रहा हूँ इसमें दोस्तों आपके लिए एक प्रतियोगिता आयोजित करते हैं, सात दिन तक सात टेस्ट कर लेते हैं, जो सबसे टॉप रहेगा उनको हमारी तरफ से इनाम भी दिया जा, दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, कोशिश करेंगे आपके लिए हम वो तैयार करें, हम उस पर चल रहे हैं हमारा अभी ध्यान, तो जैसे ही वो तैयार होगी पर आपके सुझाव मांग रहा हूँ, ज़रूर बताना दोस्तों, करना है क्या हमेशा, आप बोलेंगे तो हम करेंगे, ज़रूर बताना दोस्तों। चलिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एक है, टोंक में प्रचलित पठानी मूल की लोकनाट्य चार बेत, जिसमें कवाली के समान घुटने के बल पर बैठकर गाते हैं, में किस वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है? डफ का, डमरू का, कामाइचा या तंदूरा का? राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? टोंक में प्रचलित है ये, क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों इसमें? बहुत बढ़िया है, एकदम सही है, डफ का प्रयोग किया जाता है। ए ऑप्शन इसमें अपना एकदम सही हो जाएगा। चलिए थोड़ा डिटेल बताता हूँ इसकी मैं। चलो इसमें डिटेल है ही नहीं, इसे डफ वाद्य यंत्र के साथ घुटने के बल पर बैठकर गाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर दो अपना, निम्न में से व्यावसायिक नृत्य नहीं है, कौन सा है जो व्यावसायिक नृत्य नहीं है? भवाई, तेरह ताली, कच्छी घोड़ी या गौरी नृत्य? क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों? व्यावसायिक नृत्य नहीं है। बहुत बढ़िया दोस्तों, गौरी नृत्य है वो, व्यावसायिक नृत्य नहीं है। डी वाला ऑप्शन इस पर एकदम राइट हो जाएगा। थोड़ा डिटेल से पढ़ते हैं इसका। गौरी भीलों का नृत्य है। गौरी उत्सव पार्वती की आराधना में चालीस दिन चलता है। जी हाँ दोस्तों, ये अच्छी चीज़ है, आपको नहीं ध्यान है तो देख लीजिए। गौरी उत्सव पार्वती की आराधना में चालीस दिन चलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है, द्विचक्री नृत्य का प्रचलन है कंजर, कथोड़ी, मेव या भील जनजाति से? क्या राइट आंसर रहेगा? द्विचक्री नृत्य का प्रचलन है, क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों? बहुत बढ़िया, एकदम सही है। क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों? भील जनजाति से। डी वाला ऑप्शन इसमें अपना एकदम सही रहेगा। डिटेल्स से देखें थोड़ा सा।
विवाह के अवसर पर भील पुरुषों एवं महिलाओं द्वारा दो व्रत बनाकर ये नृत्य किया जाता है। इस नृत्य में गायन की लय के साथ नर्तक की गति व दिशा बदल जाती है। जी हाँ दोस्तों, इस नृत्य में गायन की लय के साथ जैसे लय बदलती है उसके साथ ही नृत्य की गीत गति व दिशा दोनों ही साथ साथ में बदल जाती है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चार अपना, सौ कली का घाघरा किस नृत्य से संबंधित है? सौ कली का घाघरा कौन से नृत्य से संबंधित है? चक्री, चरी, मछली या मयूर? बहुत बढ़िया, एकदम सही है दोस्तों। सौ कली का घाघरा ये कौन से नृत्य? चक्री से संबंधित है। ए वाला ऑप्शन इसमें अपना एकदम सही रहेगा। थोड़ा डिटेल से देखते हैं इसको। ये कंजर जाति का लोक नृत्य है। हाड़ौती या आड़ौती अंचल का प्रसिद्ध नृत्य। कौन से अंचल का? हाड़ौती अंचल का। इस नृत्य में कंजर जाति की अविवाहित लड़कियों द्वारा सौ कली का घाघरा पहना जाता है। ठीक है दोस्तों, कौन किन के द्वारा? अविवाहित लड़कियों द्वारा सौ कली का घाघरा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, रतवई नृत्य का संबंध है। रतवई नृत्य का संबंध है नागौर से, जोधपुर से, बाड़मेर से या फिर अलवर से। क्या राइट आंसर है? रतवई नृत्य का संबंध किससे है दोस्तों? यह दोस्तों राइट आंसर रहेगा इसका अलवर। डी वाला ऑप्शन इसमें अपना एकदम सही हो जाएगा। इसका थोड़ा डिटेल देखते हैं। अलवर क्षेत्र की मेव जाति की महिलाओं द्वारा नृत्य किया जाता है। किससे? अलवर क्षेत्र की है और कौन सी जाति की महिलाएं? मेव जाति की महिलाओं द्वारा नृत्य किया जाता है। अलवर की मेव जाति का एक अन्य नृत्य है रणबाजा भी है। कौन सा है दोस्तों? रणबाजा भी है। ये भी इंपॉर्टेंट है, जिसमें स्त्री और पुरुष दोनों ही भाग लेते हैं। चलिए ठीक है दोस्तों, आई होप ये डिटेल दोस्तों अच्छी है आपके लिए, ध्यान देना इन पे, थोड़ा ढंग से पढ़ना इनको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर छः अपना, मौर्य गीत संबंधित है विवाहित महिलाओं से, विधवा महिलाओं से, बालिकाओं से या फिर इनमें से कोई नहीं। मौर्य गीत का संबंध है किनसे है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर छः राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? ये है बालिकाओं से संबंधित है। सी वाला ऑप्शन अपना इसमें एकदम सही हो जाएगा। थोड़ा डिटेल से देखते हैं। इसमें बालिकाओं की विरह कथा का वर्णन होता है, जिसमें बालिका का विवाह संबंध हो चुका है लेकिन विवाह होने में बहुत देरी है। कब गाया जाता है मौर्य गीत? बालिकाओं द्वारा गाया जाता है। इनकी विवेक विरह कथा का वर्णन होता है। बालिका जब विवाह का उनका संबंध हो जाता है लेकिन विवाह हुआ नहीं है, अभी उसमें देरी है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। तमाशा लोकनाट्य विद्या को प्रोत्साहित किया किसने किया? सवाई प्रताप सिंह ने, सवाई जय सिंह ने, माधो सिंह या ईश्वर सिंह ने? क्या राइट आंसर है? बहुत बढ़िया, एकदम सही है दोस्तों। तमाशा लोकनाट्य विद्या का प्रोत्साहित किसने किया था? सवाई प्रताप सिंह ने किया था। ए वाला ऑप्शन इसमें सही है। थोड़ा डिटेल से देखते हैं दोस्तों, इसको देखना, थोड़ा जल्दी से देखना।
महाराष्ट्र की प्रमुख लोकनाट्य शैली तमाशा का प्रचलन जयपुर में हुआ। इस गौरवशाली लोकनाट्य की परंपरा का प्रारंभ जयपुर के महाराजा प्रताप सिंह के शासनकाल में हुआ। उन्हीं के समय में पंडित वंशीधर भट्ट, जी हाँ दोस्तों, पंडित वंशीधर भट्ट महाराष्ट्र ने गुणीजन खाने में आश्रय लेकर इस लोकनाट्य को प्रोत्साहित किया था। देख लीजिए दोस्तों, इतनी इंपॉर्टेंट डिटेल है इसमें आपके लिए, ध्यान रखना, इसको भूलना नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ अपना राजस्थान में नौटंकी का प्रचलन किया। राजस्थान में नौटंकी का प्रचलन किया डींग में भूरीलाल ने, भरतपुर में जानकी लाल ने, बीकानेर में मनीराम ने या फिर जयपुर में वासुदेव ने। क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों? जयपुर में नौटंकी का प्रचलन किसने किया था? राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? डींग में भूरीलाल ने। ए वाला ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर आठ का एकदम सही हो जाएगा। तो डिटेल से देखते हैं। नौटंकी का शाब्दिक अर्थ क्या होता है दोस्तों? नाटक का अभिनय करना। क्या होता है? नाटक का अभिनय करना। भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाईमाधोपुर आदि उत्तर के सीमावर्ती इलाकों में नौटंकी नामक लोकनाट्य का प्रचलन अधिक होता है। ठीक है दोस्तों, ए ऑप्शन इसमें सही था, डिटेल भी देखा है आपने, इसको भूलना नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। पादरला गांव किस नृत्य में की जन्मस्थली भी माना जाता है? पादरला गांव में किस नृत्य की जन्मस्थली माना जाता है? भवाई, घुड़ला, तेरहताली या गरबा? तो क्वेश्चन नंबर नौ राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? जी हाँ दोस्तों, ये है तेरहताली से। सी वाला ऑप्शन इसमें अपना एकदम सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, किस नृत्य में भगवान शिव को पुरिया और मसखरे को कुटकुड़िया कहा जाता है? जी हाँ दोस्तों, कौन से नृत्य में भगवान शिव को पुरिया और मस मसखरे को कुटकुड़िया कहा जाता है? नेजा नृत्य में, गेर नृत्य में, लूर नृत्य या गौरी नृत्य में? जी हाँ दोस्तों, एकदम सही है, गौरी नृत्य। डी वाला ऑप्शन इसमें एकदम सही रहेगा। और थोड़ा डिटेल में आपको मैंने पहले बताया है, वही है। गौरी नृत्य उत्सव पार्वती की आराधना में चालीस दिन चलता है, जिसमें शिव व भस्मासुर की कथा का अधिक प्रचलन होता है। जी हाँ, किसके? शिव जी की और भस्मासुर की कथा का अधिक प्रचलन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है। राज्य में रंगाई छपाई हुई बंदेज का कार्य परंपरागत रूप से किस जाति द्वारा किया जाता है? जी हाँ दोस्तों, बताइए, राज्य में रंगाई छपाई और बंदेज का कार्य परंपरागत रूप से किस जाति द्वारा किया जाता है? चूड़ीगर जाति, कायम खानी जाति, नीलगर या फिर रंगीला जाति? कौन सी जाति द्वारा किया जाता है? बहुत सही, एकदम बढ़िया दोस्तों। क्वेश्चन नंबर ग्यारह राइट आंसर क्या रहेगा? नीलगर द्वारा। सी वाला ऑप्शन इसमें एकदम सही रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह अपना, राष्ट्रीय हस्तशिल्प कागज संस्थान की स्थापना कहाँ की गई? राष्ट्रीय हस्तशिल्प कागज संस्थान की स्थापना कहाँ पे की गई? जयपुर में, जोधपुर में, बीकानेर में या उदयपुर में? क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों? बहुत बढ़िया, एकदम सही है। जी हाँ, एकदम सही, सही है। राइट आंसर रहेगा जयपुर में। ए ऑप्शन इसमें एकदम सही रहेगा। जयपुर में पूछ लिया जाए तो कौन सी जगह है? जयपुर में वो है सांगानेर। कहाँ पे? जयपुर में सांगानेर। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, लप्पा लप्पी, लप्पा लप्पी, किरण बांकरी और चंपाकली किसने, किसके प्रकार है? किसने नहीं, किसके प्रकार है? चुनरी के, गोटे के, धोती के, साफे के? क्या राइट आंसर रहेगा?
बहुत बढ़िया, एकदम सही है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, ये है गोटे के प्रकार है। बी वाला ऑप्शन इसमें अपना एकदम सही रहेगा। थोड़ा डिटेल से देखिए इनका प्रमुख केंद्र क्या है, बताता हूँ आपको। लप्पा लप्पी, किरण बांकली, बीजिया मुकेश और चंपाकली। बीजिया मुकेश और चंपाकली गोटे के प्रकार है। खंडेला शिकर, खंडेला शिकर और बिनाए अजमेर गोटा निर्माण के प्रमुख केंद्र कौन है? गोटा निर्माण के प्रमुख केंद्र कौन सा है? खंडेला शिकर, खंडेला शिकर और बिनाए अजमेर, बिनाए अजमेर। ठीक है दोस्तों, याद रखना ये चीज़ इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह, पीतल पर नक्काशी की एक विशिष्ट परंपरा को मरोड़ी कला कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, पीतल पर नक्काशी की विशिष्ट परंपरा उसको मरोड़ी कला कहते हैं। ये कला कहाँ की प्रसिद्ध है? चित्तौड़गढ़ की, जयपुर की, नागौर की या सीकर की? क्वेश्चन नंबर चौदह राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? जी हाँ दोस्तों, एकदम बढ़िया, एकदम सही है, ये है जयपुर की है। बी वाला ऑप्शन है, ये राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह अपना, पीतल के बर्तनों पे मुरादाबादी काम, पीतल के बर्तनों पे मुरादाबादी काम कहाँ किया जाता है? जोधपुर में, कोटा में, उदयपुर या जयपुर में? क्या राइट आंसर है दोस्तों? बहुत बढ़िया, एकदम सही है। या दोस्तों ये है जयपुर में। डी वाला ऑप्शन इसमें एकदम सही रहेगा। पीतल के बर्तनों की खुदाई करके उस पर कलात्मक नक्काशी का कार्य मुरादाबादी कला कहलाती है और जयपुर की मुरादाबादी कला वो अधिक प्रसिद्ध है। कहाँ की मुरादाबादी कला प्रसिद्ध है? तो जयपुर की प्रसिद्ध है, याद रखना। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है अपना, कौन सा युगम सुमेलित नहीं है? गणगौर निर्माण बस्सी चित्तौड़गढ़, लकड़ी के पशु पक्षियों का निर्माण जयपुर, रमकड़ा निर्माण उदयपुर, लकड़ी के नक्काशीदार ठोठ बीकानेर शेखावटी। तीन सही है, एक गलत है, राइट आंसर क्या रहेगा? बहुत बढ़िया, एकदम सही है दोस्तों, ये है रमकड़ा निर्माण उदयपुर का नहीं है, उदयपुर का नहीं, कहाँ का है दोस्तों? देखते कितने बच्चे इसका राइट आंसर बताते हैं। सी वाला ऑप्शन से सही रहेगा। बताइए दोस्तों, रमकड़ा निर्माण कहाँ का प्रसिद्ध है? बताइए, जल्दी से कमेंट कीजिए, देखते कितने बच्चे बताते हैं। वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट में बताना दोस्तों, देखते कितने बच्चों को आता है, मैं जरूर देखूँगा आपकी कमेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह अपना, मूर्तियों व मंदिरों के अत्यधिक बाहुल्य के कारण बागड़ प्रदेश को मंदिरों का महाधाम कहा जाता है। इस क्षेत्र में मूर्तियां किस विशेष पत्थर की बनती है? जी हाँ दोस्तों, बताइए राइट आंसर क्या रहेगा? घिया पत्थर की, परेवा पत्थर की, चूना पत्थर या सलेटी पत्थर? राइट आंसर क्या रहेगा? कौन से पत्थर की बनती है दोस्तों? बहुत बढ़िया, तो दोस्तों ये है परेवा पत्थर की बनती है। बी वाला ऑप्शन अपने इसमें एकदम सही रहेगा। दोस्तों अच्छे अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं, आपको डिटेल्स भी मिल रही है आज वाली वीडियो में, और कुछ नए क्वेश्चन भी आए हैं। वीडियो पसंद आ रहा है दोस्तों लाइक करना मत भूलना, प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिए। अगला क्वेश्चन कर रहा हूँ, उसका आंसर बताने से पहले लाइक कर दीजिए। आपको दस सेकंड का टाइम दूंगा मैं आपको।
धौलपुर में नकली जेवर बनाने की कला को क्या कहा जाता है? धौलपुर में नकली जेवर बनाने की कला को क्या बोलते हैं? बिदड़, तुड़िया, पेशोरिया, मुकेश। दस सेकंड का टाइम है दोस्तों। जिन दोस्तों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए, और जो दोस्त वीडियो शुरू होने से पहले जिनको लाइक कर देते हैं उनका तो कहना ही क्या है, उनको तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों हमारी तरफ से। चलिए कर दीजिए, लाइक कर दीजिए जल्दी, चलिए चलिए करिए, जल्दी से करिए, लाइक कर दीजिए, बहुत बढ़िया कर दीजिए दोस्तों। जिन जिन दोस्तों नहीं किया जल्दी से कर दीजिए। चलिए बहुत बढ़िया। चलिए दोस्तों, जय जोधपुर में नकली जेवर बनाने की कला को क्या बोला जाता है? वो बोला जाता है तुड़ियान। बी वाला ऑप्शन इसमें अपना एकदम सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस अपना। जैनब, जैनब की साड़ियों का प्रसिद्ध केंद्र है। जैनब की साड़ियों का प्रसिद्ध केंद्र क्या है? केथुन, रोटेदा, बुडादित या दिंगोत। क्या राइट आंसर रहेगा? जैनब की साड़ियों का प्रसिद्ध केंद्र कौन सा है दोस्तों? जी हाँ दोस्तों, एकदम राइट आंसर रहेगा दिंगोत। डी वाला ऑप्शन इसमें अपना एकदम सही हो जाएगा। थोड़ा डिटेल देखिए इसमें। श्रीमती जैनब दिगोद कोटा के द्वारा निर्मित सूती साड़ियों को ही जैनब की साड़ियाँ कहा जाता है। किसको? श्रीमती जैनब के द्वारा निर्मित सूती साड़ियों को ही जैनब की साड़ियाँ कहा जाता है। इन साड़ियों के निर्माण के लिए राष्ट्रपति द्वारा पुरस्कृत, उनको पुरस्कृत भी किया जा चुका है, दिगोद कोटा। ठीक है दोस्तों, याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है अपना। जैसलमेर की काशीदाकारी में बिछोने की वस्तु को लोक कला में क्या कहा जाता है? जी हाँ दोस्तों, जैसलमेर की काशीदाकारी में जो बिछाने की जो वस्तु को लोक कला में क्या कहा जाता है? मुकेश, राली, कालीन या दरी। बहुत बढ़िया, एकदम सही है दोस्तों। राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? इसको राली बोला जाता है। बी वाला ऑप्शन इसमें अपना एकदम सही रहेगा। थोड़ा डिटेल से देखिए इसको दोस्तों। जैसलमेर में दूर दराजों गांव में ग्रामीण महिलाओं द्वारा कपड़े पर नक्काशीदार का कार्य की बड़ी बारीकी से किया जाता है। बिछाने की वस्तु को लोक भाषा में राली कहते हैं। क्या बोलते हैं? राली। इसमें कसादीकारी का काम बारीकी से किया जाता है। तकियों के कवर में, तकियों के कवर में कांच के टुकड़ों का जमाव बड़ी सूझबूझ और बारीकी से किया जाता है। यहाँ पे ये भी इंपॉर्टेंट है। कहाँ पे है? यहाँ पे है। कहाँ पे? जैसलमेर। ठीक है दोस्तों, राइट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं ट्वेंटी वन। इंडिगो कला के लिए प्रसिद्ध स्थान कौन सा है? जी हाँ दोस्तों, इंडिगो कला के लिए प्रसिद्ध स्थान कौन सा है? बालोतरा, सांगानेर, मंडोर या Behror. Question number twenty one right answer क्या रहेगा दोस्तों? जी हाँ दोस्तों, बहुत बढ़िया, एकदम सही है, बालोतरा। ये वाला ऑप्शन इसमें अपना एकदम सही रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। कागज जैसे पतले पत्थर, ध्यान रखना दोस्तों, कागज जैसे पतले पत्थर पर मीनाकारी का कार्य राज्य में कहाँ पे किया जाता है? बीकानेर, जयपुर, भरतपुर या सांगानेर।
Question number twenty two right answer क्या रहेगा दोस्तों? बहुत बढ़िया, एकदम सही है दोस्तों, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों ये है बीकानेर, ए वाला ऑप्शन इसमें अपना एकदम सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों ट्वेंटी टू में से कितने क्वेश्चन सही हुए जल्दी से कमेंट करना दोस्तों, जल्दी से बताइए। और दोस्तों वीडियो पसंद आए लाइक करना मत भूलिए, प्लीज़ लाइक कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ टेलीग्राम का, उसको तो जरूर ज्वाइन कीजिए, भूलना ही मत दोस्तों, क्योंकि वहाँ पे भी डेली आपके लिए क्वेश्चन आ रहे हैं, उनका वीडियो भी नहीं बनाया। इस दोस्तों इस वीडियो को आप टेलीग्राम, व्हाट्सअप और फेसबुक के जितने भी स्टडी ग्रुप है प्लीज़ स्टडी ग्रुप में जरूर शेयर करना। आपका इतना ही सहयोग चाहिए, प्लीज़ सहयोग कर दीजिए, आप इतना शेयर जरूर कर दीजिए, इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिए। बस एक ग्रुप में कीजिए, दो में कीजिए, जितना मन करे वो कीजिए, पर करिए ज़रूर, चाहे कहीं पे भी कीजिए, पर स्टडी वाले जो भी ग्रुप है कर दीजिए प्लीज़ करना। कोई डाउट हो, कोई सुझाव हो, कमेंट करना। दोस्तों बेल वाला बटन है जो आप दबा रहे हो सब्सक्राइब वाला, उसके सामने ऑल का बटन होता है, उस पर क्लिक जरूर कीजिए, ताकि जब भी वीडियो आए आधे घंटे पहले और दो मिनट पहले आपको नोटिस मिल जाए। तो आप कुछ काम कर रहे हो तो आपको ध्यान रहेगा वीडियो आ रहा है, तो आप उसके लिए तैयार हो जाए। ठीक है दोस्तों, वीडियो को लाइक करते जाए, शेयर करते जाए, सब्सक्राइब करते जाए। कोई डाउट हो, कोई सुझाव हो तो ज़रूर आप हमें कमेंट कीजिए, हम आपकी सारी कमेंट्स पढ़ते हैं। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। कोई सुझाव हो बता दीजिए, हम पढ़ेंगे आपके सुझाव। तो ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।